कि हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब अच्छे होगे और अभी आप देख सकते हो चारो तरफ रेती रेत मैं जैसलमीर में हूँ सेंड्यूस में हूँ वहाँ पे गुम रहा हूं आप से कुछ बात करूं कुछ चीजें शेर करूं इंडिया के बारे में लोग बूलते हैं कि यह भ वह सारी चीजें मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि इंडिया में कितनी सारी गुमने की जगे हैं और इंडिया बाकी वर्ल्ट से कैसे डिफरेंट है और इंडिया है वह मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में एक ऐसी कंट्री है जहां पे इतनी सारी वेराइटी मैं केवल टूरिज्म के इसाब से बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर डाइवर्सेटी है अपने इंडिया में लेकिन केवल टूरिज्म के वेसिस पर अगर मैं बोलू हूं तो इतनी डाइवर्स कंट्री दुनिया में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी मैं पॉइंट पॉइंट आपको बताता हूं कि क्या चीज हैं हमारे इंडिया के बारे में क्यों इतना special है और क्या इसकी कमिया हैं इसकी reputation क्यों खराब हो रही है tourism के साब से अगर बात करते हैं तो दोनों points मैं दीरे-दीरे cover करता हूं तो सबसे पहले मैं बात करता हूं diversity की diversity की अगर मैं बात करूँ तो देखो किसी भी country में जाओ Thailand में जाओ क्यों famous है beaches की वजए से उसकी और भी reasons हैं लेकिन मैं किवल tourism attraction की बात कर रहा हूं beaches है वहाँ पर maximum countries में जाओगे south east station countries में तो वह beaches की वजए से famous है दुबभी वगेरा जाओगे क्यों famous है इसकी वजए से यह desert है वहाँ पर desert वगेरा की safari होती है आप Switzerland जाओगे क्यों famous है वहाँ पर अच्छी mountain region आपको देखने को मिल जाएंगी है अगर आप कोई भी country बता दो अगर आप for example सर्दियों में यूरोप में जाना चाहते हो क्यों snowfall देखने के लिए है अगर आप for example forest देखना चाहते हो तो कहाँ पर जाना चाहोगे amazon वगेरा है या फिर राइन वगेरा है यूरोप में या फिर हो सकता है एफ्रिका में भी जाना चाहो या फिर आप elephant वगेरा wildlife देखना चाहते हो तो आपका जो है वो South Africa या फिर यहाँ पर जाना आप प्रफर करोगे तो जादा दर कंट्री है उनमें से कोई एक चीज को पकड़के उनका टूरिज्म है वो पूरे चलता है अच्छा अब मैं इंडिया के बारे में बात करता हूं इंडिया में क्या-क्या देखने को मिलता है आपको आप बीचिस चाहिए आपको अच्छे गोवा चले जाओ गोव पहले बहुत क्लीन थे अब इतने ज्यादा भीड जाती है वहां पे गंदगी कर देते हैं तो फिर उनके बीच है वह भी अच्छे नहीं रहे अभी आप द्यू में जाओगे तो वहां की बीच है आपको एक तो क्रिस्टल के लिए मिलेंगे यह तो होगी बीच की बात अब बात करते हैं अगेन जो डेजर्ट में मैं खड़ा हूं देख सकते हो इतना व्यूटिफुल डेजर्ट है तो यहां पर आ सकते हो अब बात करें माउंटन रेंज की तो माउंटन रेंज पर जाना है आप शिम्ला मनाली जा सकते हो एक सेक और सर्दियों में जाओगे तो अगर आपको और अच्छे माउंटन रेंज देखने हैं और अच्छा एडवेंचरस लाइफ चाहिए तो आप लद्दक चले जाओ लद्दक में और भी अच्छा है अगर आपको एक तम विलिज वाली लाइफ देखनी है आपको एक शांती वाली लाइफ पसंद है अगर आप यहां पर आज़स्तान में तो हर जगे आपको हर तरह की लाइफ जीने को मिल जाती है तो अब बात अती है कि देखो दो फेक्टर दो दो चीजे देमाग में आती है पहली चीजfish तो इतनी सारी चीजे है तो हमको इंडिया क्यों इतना पसंद यहां एक हो लेकिन अगर वर्ड लेवल पर देखे हैं, तो और चीज़ें इतनी ब्यूटिफल देखती हैं, हिंडिया की चीज़ें उतनी क्यों नहीं देखती हैं, ऐसा अगर आपके दिमाग में डाउट आता है, तो उसका रिजन है हम खुद, हम खुद इतने लापरवा हैं, हम खुद अपनी कंट्री के लिए हमको इतना प्राइड नहीं है, इतना हमारी रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं लेते हैं, अब यहां पर भी जाओगे तो इतना ब्यूटिफुल यह है, लेकिन अगर आप मैं यहां पर देखना होगा, लेकिन अगर मैं दिखाना चाहूं, तो यहां पर भी लोगों ने आते हैं, बियर पी, बॉतल पी यहां पिफैंक गए, अब यह अरी रेगिस्तान है, इतना बडा रेगिस्तान है, यहां पर कौन उठाने आ रहा है इनकी बोतलों को, यह ऐसी साल तर साल साल तर साल यह बढ़ती जाएंगी कुछ टाइम बे फूरा डेसर्र इतना beautiful area है यह पूरा यहां पर कच्रा पात्र बन जाएगा यहां पर रेस्ट बिन बन जाएगा है तो ऐसा नहीं करना चाहिए यार कोई भी है आपको भी हैर पीनी यहां पर बैठके आरहां से लेके इतनी जिम्मेदारी है आपको बैग में रख के अपने रख के अपने होटल में जाकर डाल दो अपने चोटी चोटी हूटी होती है एक जना आगर तीन चीज़ा पहेकर दो इंडिया की पॉपुलेशन सेकिंड लार्जस्ट है यहां पर इसे साब से अगर चलेगा तो बताओ कैसे मतलब हमारी जो देखने वाली चीज़ें वो अच्छी रहेंगे और कल को अगर को वेस्टन कंट्री से यहां पर आता है यह एपरोड से कोई भी आता है इंडिया के लाव और जगे बुराई का और अच्छाई का दोनों का सेम फॉर्मूला चलता है अगर आप किसी चीज की बुराई करते हो तो समझे लो वो आट से दस कस्टमर आपके कम करता है टूरिस्ट कम करता है और अगर अच्छाई करते हो तो वो सकता है आट दस टूरिस्ट वो लेके आएगा ले आपको ग्यान दूँ या फिर आप किसी को ग्यान दो कि ऐसा नहीं करना चाहिए ऐसा सब को पता है उससे नहीं होगा जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी इंडियूजर लेवल पर अज यह सोच लो कि मैं कहीं पर भी जाओंगा तो मैं ऐसा कच्रा नहीं करूँगा मैं जितनी भ ब्यूटी है वह अगर कच्रा नहीं हो ना वहां पर बहुत सादा बढ़ सकती है बीचेस क्या सेम होते हैं पूरे वर्ल्ड में बीच जाओ तो बीच में कोई डिफरेंस होता है लेकिन एक बीच देखो मुंबई के वहां पर कितना कच्रा काया होगा है एक बीच देखो जादा डिस्गस्टिंग चीज है दूसरी जो सबसे जादा बुरी चीज है जो इंडिया को जिसने बहुत जादा इन फेमस किया हुआ है वो है रेप यह ना वर्ल्ल मीडिया में ऐसा बना रखा है कि इंडिया इस्पेशली फॉरें की जो सोलो ट्रैवलर है या फिर फीमेल उनके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है तो यह इमेज हमने क्रियेट कर दिया अपने इंडिया की लड़किया मतलब क्या सोचती है वो सोचती है कि हम इंडिया में गुमने आएंगे तो हमारा रेप हो जाएगा है ना ऐसा यहां पर मतलब बिल्कुल भी इस चीज के लिए एक माहुल बनाया हुआ है तो यार इसा पहली बात तो इस चीज को और क्यों गरते हो। अगर तुम्हारे गर में महमान ऐरा है अगर कोई गुमनें आ रहा है बार के कंट्रिय में तो हमारी मेहमान है थो अगर कोई महमान आता है तो घ्र उसको अगर आप रेस्पेक्ट करोगे उसको अगर चार चीज़ें बिना कुछ सेलफिस्ट मोटिव के चीज़ें बताओं सब्सक्राइब वह कितना एप्रिशियेट करते हैं वह बहुत एप्रिशिट करते हैं लेकिन अगर आप कुछ ऐसी चोरी हर्गत करोगे या फिर उनको लूटने की कोशिश करोगे अब ज्यादातर कंट्रीज में जाओगे न वहाँ पर ऐसा नहीं होता कि मेरे लिए चीज दस्की और अंग्रे जा रहा है तो उसके लिए सौक यह यह भी चीजे मत करो यार इस ची चीज हैं इनको तो यार बिल्कुल मत ही करो इन चीजों को तो बिल्कुल भी बढ़ावा मत दो यार एक तरह से समझ लो एक रेपिस्ट का तुमारे उपर इल्जाम लग रहा है और वह ऐसा कंट्री लग रहा है ना ऐसा कोई इंडिविजॉल के लिए उपर नहीं लग रहा और देखो मुझे यार बड़ी शरम आती है इस चीज को और कुछ थोड़ा मतलब क्या ही बोलू मतलब फीलिंग को मैं उसको नाम नहीं दे सकता लेकिन यह देखो एक छोटी-छोटी कंट्री थाइलेंड जैसी कंट्री देख लो थाइलेंड में क्या होता है थाइलेंड मे कितना बड़ा है कितनी ज्यादा गूमने वाली जगे है फिर भी इंडिया में उसका हाफ टूरिज्म नहीं है चलो यह तो हाफ की बात है इजप्ट का देखो इजप्ट में देखने के लिए कुछ भी नहीं है इजप्ट में बस पिरैमिट्स इजप्ट में अगर देखो तो टूरिस्ट जाते हैं गुमने के लिए हर साल क्या है में पर डेजर्ट जैसा है कुछ पांट उसका कुछ पांट है वह पिरामिट्स बने हुए उन परामिट्स को देखने के लिए इंडिया की पूरी डाइवर्सेटी से तीन से चार्ट कुना ज्यादा वहां पेड़ रहती है और भी आओ गया मैं क्या वीडियो बनाता हूं वीडियो डलते तो वहां पे है वो तीन से चार गुना उसका ज्यादा वहां पे टूरिस्ट रहते हैं तो उस चीज का क्या रीजन है उस चीज का सिंपल ये रीजन है कि वहां पे जाने में लोग सेफ पील करते हैं केवल एक फैक्टर है अगर आपको लगता है कि यहां इंडिया तो सेफ है इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं है ऐसा कुछ न पाकिस्तान या फिर ऐसी किसी गंट्री में जाने को बोलो तो अपको डर लागेगा ना तो वो डर है वो टूरिस्ट के मन में इंडिया के लिए हो जाता है तो वो डर की रियर्ड मत करो वाली को देखो बाली में ब्यूटिफुल है नेच्छरल बीटी है लेकिन वहां पर मैं हर किसी को देख सकते हो बाली-बाली-बाली क्योंकि वहाँ पे उनको security फील होती है वहाँ पे उनको चीजें सस्ती मिलती है इंडिया जो वराबर सस्ती और कहीं मिल भी नहीं सकती लेकिन वह जो feeling है वह जो security वाली चीज है वह जो factor होता है वह आपको three, four, ten times tourism है वह बाल फाइदा है क्योंकि यहाँ पर ज्यादा लोग आएंगे ज्यादा tourism create होता है ज्यादा यहाँ के लोगों को रोजगार मिलता है तो वह इंडिया की development के लिए बहुत अच्छा है तो यह होप यह आपको समझ में आयोगा मिलते नेक्स्ट वीडियो में टेक केर बाबाए हुआ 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 है